नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे एनसीसी लिमिटेड। ये एक सरकारी कंपनी है, पीएसयू कंपनी है। कंपनी काफ़ी प्रोजेक्ट्स पे काम करती है like transportation, power, water, agriculture, real estate, residential and commercial buildings. And company develops करती है बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को, जिसमें रोड एंड पावर प्रोजेक्ट्स भी इंक्लूडेड है। तो इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि company construction and infrastructure development में काम करती है। और जहां सर राकेश झुनझुनवाला 10.64% स्टेक होल्ड करते हैं एनसीसीसी में। और हमारी गवर्नमेंट भी काफ़ी फोकस है हमारे भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके, और जहां सर नितिन गडकरी भी काफ़ी फोकस है हमारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके। एंड यस, संवर्धन मदरसन का जो टारगेट था हमारा 180 का, वो टारगेट अचीव हो गया है। आप ये वाला वीडियो देख सकते हो फॉर your reference. और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जहां हम क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं एंड शेयर के टारगेट पर हम डिस्कस करते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ एक सब्सक्राइब तो बनता है। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं एनसीसी ने कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को, जिसे हमें पता चले कि हमें निवेश करना चाहिए या नहीं। अगर हम एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 175% के आसपास का रिटर्न दिया है। और जहां हम पाँच साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 229% के आसपास का रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। मींस पाँच साल में आपका पैसा दो गुना से भी ज्यादा कर दिया है और दो साल में तो शेयर ने पांच गुना कर दिया है अपने इन्वेस्टमेंट का। तो ये शेयर ने काफी अच्छा रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एंड अब हम फंडामेंटल वाइज देख लेते हैं एंड एक्सपर्ट्स क्या रेटिंग दे रहे हैं वो भी हम देख लेते हैं। 83% एक्सपर्ट्स बाय की रेटिंग दे रहे हैं। मार्केट कैप करीबन 20,000 करोड़ के आसपास है। पी रेशियो 28.44 है, जहां इंडस्ट्री पी देखते हैं तो 55.36 है। बुक वैल्यू 105 है, which means इसके बुक वैल्यू से 3.1 टाइम ट्रेड कर रहा है ये शेयर। तो कहीं ना कहीं ये शेयर वैल्यूएशन वाइज भी सस्ता है as per the industry P and no doubt company profit making भी है। अब हम चार्ट देख लेते हैं। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 324 के आसपास, जहां रिसेंट लो शेयर ने बनाया था 250 के आसपास। अगर इस लेवल से 324 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 290, 300 के लेवल दिखा सकता है, जहां आप एंट्री भी ले सकते हो। और जैसे ही 290 के नीचे जाता है ये शेयर तो आपको 260 के लेवल्स पे सपोर्ट ले सकता है ये शेयर। और जहां हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 340 और फिर 360 और फिर 380। नोट करना हमारे टारगेट आप आपको ये 12 से 15 महीने में ये टारगेट अचीव होते जरूर नजर आएंगे। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करें और अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो बिल्कुल से बिल्कुल बने रहे। अगर कभी भी कोई भी गिरावट मिलती है तो ज़रूर निवेश कर सकते हो for the long term. Valuation wise भी काफ़ी कंफर्ट दे रहा है ये शेयर। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करना आप जहां आपका पैसा और आपका कैपिटल सेफ रहे।
आज नहीं तो कल वो शेयर आपको पैसा कमा के ही दे। तो ये था मेरा आज का वीडियो आपके लिए। हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज़ अपने एडवाइसर से ज़रूर सलाह लें एंड सबसे ज़्यादा आप खुद रिसर्च करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।